Hello everyone, welcome back to our BHU Pathshala. BHU Pathshala के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर मैं शिबू तिवारी आप लोग का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। तो 2021 के नए सेशन की शुरुआत होने जा रही है और 2021 में जितने भी नए बच्चे हैं जो कि BHU की तैयारी करना चाहते हैं उनको सबसे पहले मेरी बहुत सारी शुभकामनाएं और उनका बहुत बहुत स्वागत है इस चैनल पे। और ये जो है आज से डेमो की शुरुआत होने वाली है कि आपको हर सेक्शन किस तरह से दिया जाए। हालांकि ये जो वीडियो है ये BA, BLLB, BEd सबके लिए है, एक जीके जीएस का पोर्शन है और मैं शिबू तिवारी आपको जीके जीएस का पोर्शन पढ़ाने जाऊंगी। उसमें बायोलॉजी का जो सेक्शन होगा वो मैं कवर करवाऊंगी और ये डेमो वीडियो है जो सबके लिए है। अगर आप भी चाहते हैं कि आप भी BHU की तैयारी करें, 2021 में महामना की बगिया के फूल बने, तो प्लीज़ आप लोग भी ये दोनों नंबर पे जाके रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं for UG courses and PG courses. Okay, आप लोगों को बेस्ट तैयारी करवाई जाएगी और धीरे धीरे करवाई जाएगी, ये नहीं कि अचानक से आपको रेल की तरह दौड़ा दे और कुछ समझ में ही नहीं आए। तो आपको आराम से तैयारी करनी है। मैं हर रोज़ आप लोगों के लिए नए सेशन लेकर आती रहूँगी, नया मेरा एक क्लास रहेगा, नए लेक्चर्स रहेंगे और आपको वीडियो को एंड तक देखना होगा। और जिन बच्चों को अभी एडमिशन लेना है वो जाके एडमिशन ले सकते हैं। हालांकि 2020 में ये साल बर्बाद हो रहा है बहुत सारे बच्चों का और कोविड की वजह से बहुत सारे बच्चों ने एग्ज़ाम नहीं दिया, कुछ का एग्ज़ाम अच्छा नहीं हुआ, कुछ अच्छी प्रिपरेशन नहीं कर पाए। तो आप अब घर बैठे अच्छी ऑनलाइन क्लासेस के थ्रू आप तैयारी कर सकते हैं। नो उतना उतना ज़्यादा आपको कॉस्ट भी नहीं देना है। तो 2021 की शुरुआत करने से पहले सबको हर हर महादेव। तो चलिए शुरू करते हैं कि आज का बैच क्या है, डेमो क्लासेस क्या होगा, आपको बायोलॉजी में क्या सेक्शन पढ़ना होगा। नेक्स्ट वीडियो भी आपको सिलेबस बताऊंगी कि आपको BHU में तैयारी करने के लिए, किसी भी कोर्स की तैयारी के लिए जीके जीएस में बायोलॉजी का पोर्शन क्या पढ़ना है, ठीक है। तो आज जो है, आज हम लोग जैसा कि अभी डिजीज़ का माहौल चल रहा है कोविड की वजह से, तो आपको आज जो टॉपिक रहेगा ह्यूमन डिजीज़ रहेगा, ठीक है। ह्यूमन डिजीज़ हालांकि एनसीईआरटी में आप लोगों को भी मिल जाएगा, लेकिन आप लोगों को मोस्टली क्या पढ़ना है, किस बेसिस पे आपको आ, पूछे जाते हैं सवाल, है ना। पाँच से छः साल के क्वेश्चंस में आपको बता दूंगी कि उसमें सवाल कैसे पूछे जाते हैं, आखिर उनका मकसद क्या होता है देने का। तो ये सारी बातें मैं इतने अच्छे से जिक्र कर दूंगी कि आपको ज़्यादा बुक्स पढ़ने की ज़रूरत नहीं होगी। अगर आठ क्वेश्चन में बायोलॉजी के आते हैं तो अब आठ को चार से गुना कर लीजिए, आपको मिल जाएंगे बत्तीस मार्क्स। मेरी तरफ से बत्तीस मार्क्स आपको मिल जाएंगे, ठीक है। तो आप लोग पूरी अच्छे से तैयारी करेंगे। तो ह्यूमन डिजीज़ है तो आप लोगों को अच्छे से पता होगा कि डिजीज़ क्या है। हमारे अंदर जितनी भी बीमारियां हो जा रही हैं और वो बीमारियां क्यों होती हैं, बहुत सारे वजह हैं उसके, ठीक है। तो ये सारी वजह हम लोग जानेंगे इस वीडियो के थ्रू। तो वीडियो को एंड तक देखना है, अच्छा लगे तो प्लीज़ बताइएगा और अगर आपको भी पढ़ना है तो आप लोग रजिस्ट्रेशन करवाइएगा। ओके ओके So human disease viral disease भी हो सकता है, बैक्टीरियल भी हो सकता है, फंगल भी हो सकता है, protozoan, genetic and other human disease. Genetic disease किसी किसी को होता है, किसी किसी को ये होता है कि उसका क्योर ही नहीं है, किसी किसी का वायरल है, फंजाई है, बैक्टीरियल है, प्रोटोजोन है एंड ऑल। ओके, तो name of disease, type of disease, उसके कॉजेज क्या होंगे, इफेक्ट्स क्या होंगे, किस बॉडी पे उसका ज़्यादा अफेक्ट रहेगा और सिम्टम्स क्या है, क्योर क्या है, ये इस बारे में बात होगी। तो डिजीज़ जो है कुछ भी हो सकता है, कैंसर, अस्थमा, एड्स, उसके बाद से मिसल्स, उसके बाद से cholera, influenza, small pox and all. Okay, तो आज बात करेंगे ह्यूमन डिजीज़ के बारे में। आपको पता है कि हेल्थ क्या होता है। Health defined as a state of a complete physical, mental and social wellbeing. Health को हम लोग कैसे डिफाइन कर सकते हैं कि वो एक ऐसा स्टेट जहाँ पे कि हम पूरी तरीके से शारीरिक रूप से, मानसिक रूप से और सामाजिक रूप से वेल प्रिपेयर्ड रहें, मतलब सही रहे। अगर आपका हेल्थ सही है, आपको हर काम करने में मन लगेगा। एक दिन बीमार पड़ जाओ, बुखार हो जाए, बेड ले लेते हैं आप सभी कि नहीं आज कुछ करने का मन नहीं हो रहा है, है ना। तो हेल्थ को सही से रखना बहुत ज़रूरी है। हेल्थ है तो सब कुछ है, अगर हेल्थ ही नहीं है तो पढ़ाई हो या फिर पैसा हो या फिर जो भी हो, कमाई हो, कुछ नहीं होगा आपसे। तो हेल्थ को हम लोग अफेक्टेड कैसे होता है? Genetic disorders, infections and lifestyle, ये तीन चीज़ों से हमारा हेल्थ जो है प्रभावित होता है। या तो आपको कुछ जेनेटिक डिसऑर्डर हो जाएगा आपकी फैमिली से अगर चलते आ रहा है किसी को है आपके पूर्वजों में, या फिर इन्फेक्शंस हो जाते हैं किसी से, किसी के ट्रांसमिशन से, या फिर आपके लाइफ स्टाइल से। आप अगर अपनी रूटीन चेंज करते हैं, कभी दस बजे उठेंगे, कभी बारह बजे उठेंगे, कभी सुबह चार बजे उठेंगे, देखिए आप में कितना परिवर्तन होगा, कुछ ना कुछ आपको हो ही जाएगा, ठीक है। तो अपने लाइफ स्टाइल को काफ़ी अच्छे तरीके से आपको रखना है कि आपको हेल्थ की प्रॉब्लम ना हो, ठीक है। उसके बाद देखिए फैक्टर्स जानते हैं कि गुड हेल्थ के फैक्टर्स क्या होते हैं मेंटेन करने के लिए। बैलेंस डाइट सबसे पहला है, पर्सनल हाइजीन और रेगुलर एक्सरसाइज। रेगुलर एक्सरसाइज सब लोग कहते हैं कि एक्सरसाइज करने से हमारा हेल्थ बिल्कुल सही रहता है। आपको अपने डाइट का बैलेंस रखना है, ना ही तो ज़्यादा खाना है ना ही तो कम खाना है। आपको डाइट अपनी प्लान सही रखनी होगी, ठीक है। उसके बाद आपके हाइजीन्स क्या होने चाहिए। अब बात करते हैं डिजीज़ पे। डिजीज़ है आज का टॉपिक है, तो आज हम लोग डिजीज़ पे डिस्कस करने वाले हैं, जो कि इन्फेक्शस भी होता है एंड नॉन इन्फेक्शस होता है। कुछ होते हैं जो हार्म करते हैं, कुछ हार्म नहीं करते हैं। लाइक that कि इन्फेक्शस इट मीन्स कि transmitted from one to another cause by pathogens, ठीक है। तो इसका मतलब ये हुआ कि एक, एक माध्यम से दूसरे माध्यम में अगर ट्रांसमिटेड हो जाता है, ठीक है, तो वो इन्फेक्शस हो जाता है, उसका इन्फेक्शन का बढ़ जाता है, खतरा बढ़ जाता है। और नॉन इन्फेक्शस क्या होता है, जो कि ट्रांसमिट नहीं होता है और ये एक हेरिडिटी फैक्टर्स होता है, ठीक है। आपकी डिफिशियंसी हो सकती है, आपके हैबिटेट्स हो सकते हैं, जैसे कि कैंसर, ये एक हेरिडिटी फैक्टर्स भी हो सकता है, मतलब अगर आपके मम्मी पापा को है तो हो सकता है कि आपको भी हो जाए।
ठीक है। उसके बाद कॉमन डिजीज़ क्या क्या होता है ये ध्यान देंगे आप, bacterial, viral, protozoan, fungal and helminthic, ये मैंने आपको ऊपर भी बताया था। तो बैक्टीरियल इन्फेक्शंस बहुत सारे हो सकते हैं। हाँ, मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में भी बताऊंगी कि उसके सिम्टम्स क्या हैं, उसके क्योर क्या हैं और आपको कैसे पता चलेगा कि आ, क्या करें कि वो ना हो, ठीक है। उसके क्योर जानना ज़रूरी है, उसके रीजंस जानना ज़रूरी है, किसकी वजह से होता है। अगर बैक्टीरियल इन्फेक्शन है तो कौन सा बैक्टीरियल इन्फेक्शन है, सबके अपने अपने टाइप्स होते हैं, आपको किस बेसिस पे सवाल आते हैं ये सब डिस्कस होगा, ठीक है। तो जैसे बैक्टीरियल इन्फेक्शन में देख लीजिए, डिजीज़ में टाइफाइड हो गया, निमोनिया हो गया, प्लेग हो गया, डिप्थेरिया हो गया, कोलेरा हो गया, एंथ्रेक्स, लिप्रोसी, टेटनस एटसेट्रा। तो बहुत सारे बैक्टीरियल इन्फेक्शंस आपके बॉडी में हो जाते हैं। वायरल क्या है, कॉमन कोल्ड है, पोलियो है, मिसल्स है, चिकन पॉक्स है, एड्स है, तो ये सारे वायरल डिजीज़ होते हैं। प्रोटोजोन की बात करें तो मलेरिया एंड एम्बियोसिस। उसके बाद फंगल डिजीज़ की बात करें तो रिंगवॉर्म एंड अस्थमा, ओके। उसके बाद हेलमिन्थिस में एस्केरिस एंड एलिफेंटेसिस। एलिफेंटेसिस क्या होता है, जो कि हाथी पाँव जिसको बोलते हैं, जिनके हाथ पाँव मोटे हो जाते हैं। बात करते हैं, ये आप लोगों को फिगर आप लोग देख पा रहे होंगे, ये क्या है, ये है एक ट्यूबरकुल, ये है आपको कि मान लिया आपको आपके लंग्स में प्रॉब्लम है, आप समझ लीजिए कि आपको निमोनिया है, तो निमोनिया में क्या होता है, नॉर्मल एल्वियोली आपका इस प्रकार रहेगा, यानी कि आपके फेफड़े के अंदर। लेकिन जैसे आपको निमोनिया पकड़ता है, आपके अंदर देखिए कितने इन्फेक्शंस हो जाते हैं, कितना दिक्कत होता है सांस लेने में बच्चों को, उनको तबीयत खराब हो जाती है। जिन्हें निमोनिया होगा वो अच्छे तरीके से जानते होंगे, ठीक है। उसी तरह एक फिगर दिखाना चाहूँगी ट्यूबरकुलोसिस का, it means कि टीबी का, ये एक बैक्टीरियल इन्फेक्शन है, ठीक है। और इसमें क्या होता है, इसका जो इन्फेक्शन होता है, जिसका इफेक्ट होता है, ये हमारे फेफड़ों पे पड़ता है, लंग्स में पड़ता है, ठीक है। इस तरह से आपको लंग्स का अंदर आप देख पाएंगे अगर आपको कभी हुआ होगा तो। बात करते हैं डिजीज़ के, आपके जो सवाल है ना वो इसी बेसिस पे आएंगे। मान लिया पूछ दिया कि जो डिजीज़ है मलेरिया, मान लिया ये किसके थ्रू होता है, तो हम बता सकते हैं कि ये कॉज्ड बाय प्रोटोजोआ, ठीक है। ऑप्शंस में रहेगा बैक्टीरियल है, प्रोटोजोअन है, फंगल है, वायरल है, ओके। तो आप प्रोटोजोआ इसके ऑप्शन में क्लिक कर सकते हैं। अगर बात करिए कि affects which parts of the human body, तो आरबीसी यानी red blood cells and a liver. तो मलेरिया का इन्फेक्शन हमारे अफेक्ट किस बॉडी पार्ट पे होता है, आरबीसी एंड लीवर पे, ओके। उसी तरह कॉलेरा है तो ये बैक्टीरिया है, ये इंटेस्टाइन को अफेक्ट करेगा। एड्स है, वायरस है। अब पूछ सकता है कि किस वायरस से होता है हमें एड्स, तो एच I V virus. अब एच आई का, एच I we का फुल फॉर्म क्या होता है ये आप लोग मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे। जो भी इस वीडियो को देख रहा है, मैं सवाल देने वाली हूँ, वीडियो को एंड तक देखिएगा, कोई नहीं भागेगा, बता रही मैं। और अगर आपको एड्स होता है, आपको टेस्ट कराना है तो एलिशा टेस्ट आप लोग के लिए। हालांकि एड्स हमें नहीं लगता कि हमें इंडिया में मिलता है, एड्स जैसी चीज़ें अमेरिका में ज़्यादा मिलती हैं, ठीक है। अब क्यों होती है, इसके सिम्टम्स क्या हैं, इसके फैलने का वजह क्या है, ये सारे नेक्स्ट वीडियो में आपको देखने के लिए आपको वेट करना होगा, ठीक है। और नए बच्चों का एडमिशन धीरे धीरे हो रहा है, आप चाहें तो आप भी करवा सकते हैं। मेरा काम है बायोलॉजी सेक्शन कवर करवाना, वो जी के जी एस का हो या फिर बायोलॉजी हो, ठीक है।
ये डब्ल्यूबीसी यानी लिम्फोसाइट्स पे अफेक्ट करता है। उसके बाद डायरिया है तो ये प्रोटोजोआ डिजीज़ है और ये इंटेस्टाइन को अफेक्ट करता है। रेबीज़ है, वायरस डिजीज़ है, रेबीज़ के बारे में आप भी सुने होंगे, ये नर्वस सिस्टम को अफेक्ट करता है। उसके बाद गॉइट्री है, वायरस है, ये भी क्या करता है, ग्लैंड को करता है। उसके बाद ट्यूबरकुलोसिस बैक्टीरिया है, लंग्स को अफेक्ट करता है, जैसे कि मैंने आपको फिगर में दिखाया। चिकन पॉक्स है, वायरस है, होल बॉडी को हो जाता है। I think आप लोगों को बचपन में या फिर अभी भी किसी को चिकन पॉक्स हुआ होगा तो होल बॉडी में छोटे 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 आपको स्पॉट्स लाइक दिखते हैं, रेड कलर के रेसेस लाइक दिखते हैं, जिसमें काफ़ी पेन सा होता है रेसेस और काफ़ी ज़्यादा <clears throat> वो जलता भी है, मतलब तो होल बॉडी में वो वायरल डिजीज़ है, तो आपको डरने की बात नहीं है, उसका भी क्यों है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये आप लोग जो भी देख रहे हैं वीडियो, आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे। काला जार जो होता है डिजीज़, वो किसके थ्रू होता है, कॉज्ड बाय आपको बताना है, वायरल है, प्रोटोजोअन है, फंगल है एंड ऑल। ओके, सेकेंड है अस्थमा डिजीज़ किसकी वजह से होता है, कॉज्ड बाय, जैसे कि मैंने ऊपर में भी बताया, अगर आप अच्छे से वीडियो को देखे होंगे तो ज़रूर बताइएगा। मैं एक्सपेक्ट करती हूँ कि जो बच्चे देख रहे हैं वो ज़रूर मेरे क्वेश्चंस का आंसर करेंगे। ओके, नेक्स्ट वीडियो में तो मैं इसके आंसर्स लाऊंगी ही, लेकिन आप लोगों को भी करना होगा तैयारी, इसको ही बोलते हैं कि पढ़ो और पढ़ाई वो करो, ठीक है। <laughs> सो थर्ड क्या है, polio disease is caused by. Okay, I hope आप लोगों को समझ में आ रहा होगा, और अगर लैंग्वेज की प्रॉब्लम है तो आप लोग बोल सकते हैं, ठीक है। कालाजार जो डिजीज़ है वो affects which part of the body, हमारे बॉडी के किस पार्ट को अफेक्ट करता है। एंड फिफ्थ वन is है कि asthma disease affects which part of the body. And six है polio affects which part of the body. तो ये छः क्वेश्चंस हैं, आप लोग स्क्रीनशॉट्स ले सकते हैं, टेलीग्राम को भी ज्वाइन कर सकते हैं, पीडीएफ वहाँ पे भेज दूंगी, ठीक है। तो इस तरह मैंने पैथोजेंस के बारे में बताया कि कुछ वायरस होते हैं, कुछ बैक्टीरिया होते हैं, fungi, protozoa, parasites and proteins. तो बैक्टीरिया जैसे मान लिया वायरसेस हैं, तो इसमें मैंने कुछ डिजीज़ के नाम बताए थे, और भी बहुत सारे हैं, लाइक हेपेटाइटिस बी है जिसका अभी क्योर नहीं है, मतलब है बट लाइजाज है वो, आ, मतलब थोड़े दिन के लिए हो सकता है, लेकिन लास्ट में इंसान की मृत्यु ही होती है। एड्स है, इसका भी अभी तक क्योर नहीं आया, एड्स के बारे में मैंने बता दिया। सिम्टम्स क्या है इसको जानना होगा, बहुत ज़रूरी है, आते एग्जाम्स में, लाइक वॉट्स है, हर्पिस है, उसके बाद चिकन पॉक्स, स्मॉल पॉक्स, ये सारी चीज़ें वायरस में आती हैं, typhoid, tetanus, measles, cold, influenza, तो ये सारी चीज़ें आपके वायरस है। उसी तरह बैक्टीरिया में tuberculosis, anthrax, E coli, typhoid, तो ये सारी चीज़ें जो हैं बैक्टीरियल हैं। ओके, उसी तरह फंजाई है, रिंग वॉर्म, उसके बाद से ईस्ट इन्फेक्शंस बहुत सारे ये भी हैं, प्रोटोजोआ में मलेरिया, तो उसी तरह ये मैंने आपको बता दी। प्रोटीन है। उसी तरह ये है फिगर के माध्यम से मैं समझाना चाहती थी कि वायरल डिजीज़ जो होते हैं वो क्यों होते हैं। कॉजेज़ मैंने बताया कि आपको कॉजेज़ जानना ज़रूरी है, वायरस के टाइप्स कितने होते हैं, कॉजेज़ क्या है। आप अगर दूषित पानी पीते हैं यानी कि कंटामिनेटेड वाटर, तो इस तरह अगर आप कंटामिनेटेड फूड या फिर कंटामिनेटेड वाटर लेते हैं या फिर किसी इन्फेक्टेड पर्सन के क्लोज कांटेक्ट में जाते हैं, ठीक है, और इस तरह इन्फेक्शंस आप लोग देख पा रहे होंगे कि अगर किसी की इंजेक्शंस है, अगर उसको लगा हुआ है, वो पर्सन इन्फेक्टेड है और वो उसके ब्लड से आपके ब्लड्स में आ गया तो तब इन्फेक्शंस बढ़ जाते हैं। उसके बाद से अगर कोई मच्छर काट देती है तो उससे भी इन्फेक्शन हो जाता है, ठीक है। तो बहुत सारे इसके आपके कारण हो सकते हैं। उसी तरह सिम्टम्स इसके क्या हो जाएंगे, रैशेज हो जाएंगे, जैसे मैंने अभी बताया चिकन पॉक्स वायरल डिजीज़ है। उसी तरह आपको ठंड लगने लगेगी, हाई फीवर हो जाएगा, उसके बाद से आपको खांसी काफ़ी ज़्यादा होने लगेगी वगैरह वगैरह। उसी तरह उसके ट्रीटमेंट प्रिकॉशंस क्या हो सकते हैं, आपको प्रिवेंशंस क्या लेने सकते हैं, तो ये सारी चीज़ें। उसी तरह ह्यूमन डिजीज़ क्या क्या है, मैंने बताया वायरस डिजीज़ है, उसके कॉज क्या है, सिम्टम्स क्या है, पोलियो के हैं, स्मॉल पॉक्स, मम्स, इस तरह एड्स के क्या हो सकते हैं सिम्टम्स के, और सब कुछ मैं नेक्स्ट वीडियो में आपके साथ डिस्कस करूँगी। नेक्स्ट वीडियो के लिए मुझे बताइएगा और बहुत जल्द लेकर आऊँगी। अभी नए बच्चे हैं, अभी जल्दी जल्दी आ रहे हैं, तो एक तरह एक बैच बन जाए कि पढ़ाने में भी मन लगे आपको, पढ़ने में भी मन लगे, है ना। कुछ नॉन कम्युनिकेबल डिजीज़ होते हैं, ठीक है, उसके बाद कुछ कम्युनिकेबल होते हैं। तो इस तरह मैंने आज आपको हेल्थ के बारे में बताया, डिजीज़ के बारे में बताया। I hope आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। प्लीज़ अगर अच्छी लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिएगा। और अगर आपको भी आपको रजिस्ट्रेशन करवाना है इस 2021 के नए बैच की शुरुआत के साथ आपको भी ज्वाइन करना है, प्लीज़ हरी अप गाइस, जल्दी से आप लोग कॉल व्हाट्सएप करिए और आप लोग भी रजिस्ट्रेशन ले लीजिए कि हम लोग एक अच्छी शुरुआत करें कि सारे बच्चे सक्सेस हो सकें, ठीक है, क्योंकि मेहनत जो करते हैं उनको रंग आता है, ठीक है। तो आप मेहनत कीजिएगा, आपको बहुत जल्द मिलेगा उसका परिणाम। हर बच्चे मेहनत करते हैं, आज हम लोग भी मेहनत के ही बल पे BHU के स्टूडेंट हैं, तो BHU के काफ़ी अच्छे स्टूडेंट्स आपको पढ़ाएंगे, इस तरह बाकी लोग भी पढ़ाएंगे। आप लोग जाके अभी कांटेक्ट कर सकते हैं, रजिस्ट्रेशन अभी ओपन है। ओके, मिलते हैं नई वीडियो के साथ, नए लेक्चर्स के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर। और जो क्वेश्चन दी हूँ उसको ध्यान से करेंगे, कोई छोड़ेगा नहीं क्वेश्चन। मैं एक्सपेक्ट की हूँ कि बच्चे बताएंगे। फिर से स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, ठीक है, बाय बाय।